लार लप्पा लार लप्पा लाई रखदा, अडी टप्पा अडी टप्पा लाई रखदा।
दोस्तों, ये गीत तो हम सभी ने सुना है और अपने ज़माने का बहुत ही बड़ा हिट गाना रहा था।
अब आप मिस किरणा से गाना सुनेंगे के बोल हैं दिल्ली से आया भाई टिंगू।
और ये जो झलक आपने एक वीडियो क्लिप देखी, इन्हीं music director की हम बात करेंगे। इनका जन्म हुआ 28 मई 1922 को लाहौर में। इनका नाम था एरिक रॉबर्ट, लेकिन Hindi cinema में इनको जानते थे vinod के नाम से, music director vinod. vinod को बचपन से ही संगीत का बड़ा शौक था। इसी के चलते उन्होंने लाहौर के एक music director पंडित अमरनाथ से संगीत की शिक्षा भी लेनी शुरू कर दी और उनके शिष्य बन गए। और फिर महज 17 साल की उम्र में उनके संगीत से सजी एक रचना लोगों के सामने आई, सामने आएगा कोई जलवा दिखाएगा कोई। इसको काफ़ी पसंद भी किया गया था। उसके बाद वक्त ऐसे ही गुजरता चला गया। vinod उन दिनों में लाहौर के एक बड़े होटल में पियानो बजाया करते थे, क्योंकि पियानो में उनको महारत हासिल थी, बहुत अच्छा बजाया करते थे। और उस बड़े होटल में उन दिनों में Hindi cinema की बड़ी-बड़ी हस्तियां भी आया करती थीं। तब एक दिन Hindi cinema के फिल्म डायरेक्टर प्रोड्यूसर रूप के shori भी वहां उस होटल में पहुंचे और vinod का पियानो उन्होंने सुना। उनको पियानो बहुत पसंद आया और तब रूप के shori vinod से मिले और उसके बाद रूप के shori की अगली फिल्म में vinod को संगीत देने का मौका मिल गया। ये फिल्म थी खामोश निगाहें, जो कि रिलीज़ हुई थी साल 1946 में। और इस फिल्म के बाद एरिक रॉबर्ट्स यानी कि vinod बन गए music director. उन्होंने इस फिल्म में 11 गाने कंपोज किए। इन 11 गानों को लिखा था लिरिक राइटर अजीज़ कश्मीरी ने। फिल्म के गीतों को ठीक-ठाक पसंद कर लिया गया। फिल्म खामोश निगाहें में खुद vinod ने भी एक अपनी आवाज़ में ये गीत गाया था। आइए इसकी एक झलकी सुनते हैं।
अपनी रूठी हुई तकदीर से कुछ कहना है, अपनी रूठी।
और इस फिल्म के बाद रूप के shori ने एरिक रॉबर्ट को नाम दिया vinod, जिसके बाद वो पूरी ज़िंदगी vinod के नाम से ही जाने गए। उसके बाद साल 1948 में उन्होंने एक पंजाबी फिल्म चमन में संगीत दिया। इसके गाने भी अजीज़ कश्मीरी जी ने लिखे। vinod और अजीज़ कश्मीरी की गहरी दोस्ती हो गई थी और दोनों ने साथ में कई फिल्मों में काम किया।
1947 पार्टीशन के बाद vinod सीधा मुंबई आ गए और यहाँ की फिल्म इंडस्ट्री में वो रूप के shori के साथ जुड़ गए। फिर साल 1949 में vinod को एक और फिल्म मिली, एक थी लड़की। इस फिल्म का संगीत उन्होंने बड़ा ही शानदार दिया था और इस फिल्म का ये एक गाना तो हर इंसान ने सुना, हर बच्चे बूढ़े ने सुना और बहुत बड़ा हिट रहा था, लारा लप्पा लारा लप्पा लाई रखदा।
लार लप्पा लार लप्पा लाई रखदा, अडी टप्पा अडी टप्पा लाई रखदा। ओ देकर झूठे लारे आजकल के जेंटलमैन रहते हैं हरदम बेचैन।
आजकल की नारियां काम कुछ करती नहीं और बांधती।
इस गाने को इतनी वाहवाही मिली थी कि इस फिल्म की ये एक्ट्रेस रातों रात स्टार बन गई थी। इस गीत को अपनी मधुर आवाज़ों से सजाया था Lata Mangeshkar जी, Mohammed Rafi जी और सिंगर सतीश बत्रा जी ने। ये गीत मानो vinod की पहचान बन गया था। फिर साल 1950 में एक और फिल्म आई अनमोल रतन। इसमें भी उनके गीतों को काफ़ी पसंद किया गया, खास करके talat mehmood जी का ये गाना बड़ा ही हिट रहा था।
शिकवा तेरा मैं गाऊं दिल में समाने वाले।
music director vinod को Mohammed Rafi साहब और talat mehmood साहब की आवाज़ें काफ़ी पसंद थीं। ये दोनों उनके फेवरेट सिंगर माने जाते थे, क्योंकि vinod जी का ये मानना था कि उनके गीतों के साथ ये दोनों सिंगर पूरा पूरा न्याय करते हैं और ऐसा हुआ भी। vinod का संगीत सफ़र चल निकला था, लेकिन वो ज़्यादातर फिल्में रूप के shori की ही कर रहे थे। उन्होंने अपने करियर की 27 फिल्में रूप के shori के साथ दी। उनकी टोटल फिल्मों की बात करें तो कहीं-कहीं 32 फिल्मों का नाम आता है, कहीं पर 37 फिल्मों का नाम आता है, जिनमें से 27 फिल्में रूप के shori की थी जिसमें vinod ने संगीत दिया था। vinod को बाहर के फिल्म डायरेक्टर प्रोड्यूसर नहीं मिल पा रहे थे, वो अपनी पहचान और जगहों पर नहीं बना पा रहे थे। उनको सही वक्त पर सही फिल्म, सही प्रोड्यूसर नहीं मिल पाए, जिसकी वजह से उनका संगीत गुम सा होने लगा था। उनको ज़्यादातर कॉमेडी फिल्में मिली जिसमें संगीत का इतना ज़्यादा स्कोप नहीं होता और इन फिल्मों का संगीत चला भी नहीं। ये कुछ फिल्में थीं। साल 1953 में 1 2 3, साल 1954 में हा हा ही ही हू हू, साल 1955 में ऊट पटांग और मक्खी चूस। साल 1959 में vinod इस दुनिया से रुखसत हो गए थे और उनके गुजर जाने के बाद उनके संगीत से सजी तीन और फिल्में रिलीज़ हुई थीं। साल 1961 में देखी तेरी बम्बई, 1961 में ही एक लड़की सात लड़के और 1962 में रंग रलियां।
25 दिसंबर साल 1959 का वो दिन था जब music director vinod ने हम सब का साथ छोड़ दिया। उन्होंने एक जंग लगे ब्लेड से शेव की। शेव करते हुए वो बुरी तरह से कट गए, घायल हो गए और बहुत सारा खून बह गया। इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो गया था, इलाज करवाना मुश्किल हो रहा था। जब हॉस्पिटल लेकर गए तो वहाँ पर भी उनका ट्रीटमेंट नहीं हो पाया, वो कोमा में चले गए और 25 दिसंबर साल 1959 को उन्होंने आखिरी सांस ली, महज 37 इयर्स की उम्र में। 37 साल की उम्र में 35 या 37 फिल्में बनाकर vinod इस दुनिया से रुखसत हो गए, पीछे अपना शानदार सफ़र छोड़ गए। अगर vinod की पर्सनल लाइफ की बात करें तो उन्होंने शादी की शीला से। उसके बाद उनकी दो बेटियां हुईं, वीना और वीरा। वीना ने शादी की न्यूटन सोलेमन से और वीरा ने शादी की कैली मिस्त्री से। अब उनकी बेटियां भी इस दुनिया में नहीं हैं। साल 2016 और 17 में दोनों बेटियां भी इस दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं। vinod के दामाद कैली मिस्त्री ने करीब 10 या 12 साल पहले यूट्यूब पर उनकी फिल्मों के कई सारे गीत अपलोड किए हैं, जिसको आप यूट्यूब पर आज भी सुन सकते हैं। कई गाने उन्होंने करीब 12 साल पहले अपलोड किए हैं और कई गीत करीब 10 साल पहले, जो कि vinod जी के लिए एक ट्रिब्यूट है। music director vinod के बस अब ये गीत हैं और उनकी ये झलक है, छोटी सी क्लिप है जो कि लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेगी।
अब आप मिस किरणा से गाना सुनेंगे जिसके बोल हैं दिल्ली से आया भाई टिंगू।
तो retro Shavez के यादों के रूहानी किस्से में आज बस यही इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। आप लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखें और देखते रहें retro Shavez. जय भारत, जय हिंद।